Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आज जो कंप्लीट चैप्टर का टॉपिक लेकर आई हूँ वो है class 11th की ये हिंदी की हमारी बुक है आरोह भाग एक। ध्यान रखिएगा, ये हिंदी कोर की हमारी बुक है आरोह भाग एक, उसका अध्याय है पांच galta loha. इस कहानी को हमारे सामने प्रस्तुत किया है शेखर जोशी ने। इस कहानी के माध्यम से लोगों की परिस्थितियों को बहुत ही सामने अच्छा उकेर के रखा है कि किस तरीके से बुद्धिमान जो बालक था वो परिस्थितियों के फेर में फंसकर जो है उलझकर रह जाता है और वो अच्छी जो है शिक्षा प्राप्त नहीं कर पाता है। तो सभी कुछ साथ में जातिगत कुछ चीज़ों को भी हमारे सामने उकेरा है। तो चलिए पाठ पढ़ते जाएंगे और इन सारी चीज़ों को समझते जाएंगे। तो क्या है, मोहन का परिवार एवं उसका बचपन। जो अब यहाँ जो पूरी कहानी हमारी जिस कैरेक्टर के आसपास से घूम रही है वो है मोहन। तो उसी की परिस्थितियों का यहाँ पर बखान किया जाएगा। तो उससे पहले उसका परिवार, उसका बचपन यहाँ पर हम देखेंगे। मोहन के पिता वंशीधर ने जीवन भर पुरोहिती की और अब वृद्धावस्था में ये उनसे कठिन श्रम व व्रत उपवास नहीं होते। उन्हें चंद्रदत्त के यहाँ रुद्री पाठ यानी शंकर की आराधना का एक प्रकार करने जाना था, परंतु अपने शरीर की कमजोरी के चलते वह स्वयं को पाठ करने में असमर्थ पाते हैं। मोहन उनका आश्रय समझ जाता है, लेकिन पिता के अनुष्ठान का व्यवसाय कर पाने में वह कुशल नहीं है। पिता का भार हल्का करने के लिए वह खेतों की ओर चला जाता है। तभी उसे अपने दोस्त धनराम की याद आ जाती है। अब क्या होता है, ये कहानी अभी प्रेजेंट टाइम में चल रही है, फिर इसके बाद ये क्या जाएगी, फ्लैशबैक में जाएगी। तो अभी जो प्रेजेंट टाइम में हो रहा है तो उसमें मोहन के परिवार के बारे में ये बताया कि उनके पिता जो है एक पुरोहित है। भाई एज ज़्यादा हो गई है तो भाई पुरोहित का काम भी उनसे ठीक तरीके से नहीं हो पाता, तो उन्हें एक जगह रुद्री पाठ करने जाना था तो वो तबीयत नहीं ठीक थी, नहीं जा पाते। तो मोहन ये सारी चीज़ें समझ जाता है। अब वो ये काम, उनका पुरोहिती का काम वो संभाल नहीं सकता क्योंकि उसको उतनी नॉलेज नहीं है इस बारे में। तो वो समझते हुए क्या करता है कि वो हंसुआ उठा के चला जाता है खेत की तरफ कि जो है खेत में मैं उनका कम से कम इसमें ही उनकी मदद कर दूं। तो वहाँ जाने लगता है। तो रास्ते में उसे जो है अपने एक मित्र, बचपन के एक मित्र धनराम की याद आती है। धनराम जो है वो लोहार का बेटा था, वो अपने आफर पे बैठता था, बनाता था। तो उसके पास उसको याद आता है मोहन को, तो वो वहाँ चला जाता है और वह धनराम लोहार की दुकान पर हंसुए यानी घास काटने के एक औजार में धार लगवाने पहुंच जाता है। वो हंसुआ लेके जा रहा था खेत पे, तो उसे चलो धार लगवाते हैं और वो वहां उसके उसे पहुंच जाता है। जिसके आफर यानी लोहार के कार्य का स्तर, आफर मतलब जहां पे लोहार कार्य करता है उसको बोलते हैं, से आती धप धप की आवाजों से वह दूर से ही पहचान लिया करता था। धनराम अपने बाएं हाथ से धौकनी यानी लोहार और सुनार की आग दहकने वाली लोहे की बांस की नल्ली, ये जो उसमें आग के अनुसार ही वहां काम होता है, तो उसमें फूंकने के लिए जो नल्ली रखता था उसको धौकनी बोलते हैं।
फूकता हुआ दाएं हाथ से भट्टी को गर्म करते गर्म होते लोहे और उलट पलट रहा था और मोहन भट्टी से दूर हटकर एक खाली कनस्तर के ऊपर बैठा हुआ उसकी कारीगरी को वो पारखी निगाहों से देख रहा था। अब क्या है, वो अपने हंसुए पे गया लगवाने के लिए धार, तो वहां पे जो धनराम है वो अपने काम में व्यस्त था, धौकनी चला रहा था, लोहे को उलट पलट रहा था और ये जो है वहां पे एक कनस्तर ले लेता है और उस पे मोहन बैठ जाता है और बैठ के धनराम को काम करते हुए देखता रहता है। धनराम व मोहन का मिलना। अब ये धनराम मोहन बहुत टाइम बाद मिले थे। अब जब ये मिलते हैं तो ये पुराने समय को याद करने लगते हैं। क्या था, धनराम मोहन का सहपाठी था, यानी कि दोनों बचपन में एक ही क्लास में पढ़ते थे। दोनों बचपन की यादों में खो जाते हैं। मोहन द्वारा धनराम को मास्टर त्रिलोक सिंह के बारे में पूछने पर वह उसे बताता है कि वे पिछले साल ही गुजर गए। धनराम बोला, मास्टर साहब भी क्या आदमी थे लला। दोनों हंस हंस कर उनकी बातें करने लगते हैं। उनका कड़क आवाज में विद्यालय में खेलते हुए बच्चों से प्रार्थना करने व मोहन के विषय में पूछना। मोहन पढ़ाई व गायन में निपुण था। वह मास्टर जी का चहेता था और पूरे स्कूल का मॉनिटर था। वही प्रतिदिन विद्यालय में हे प्रभु अन्नदाता ज्ञान हमको दीजिए गाकर प्रार्थना करता था। अब दोनों जब मिलते हैं तो पुरानी यादें याद ताज़ा करने लगते हैं। तो दोनों साथ पढ़ते थे। वो पूछते हैं कि भाई मास्टर त्रिलोक सिंह जो हैं, तो धनराम बताता है कि भाई वो पिछले साल गुजर गए। तो फिर बोलते हैं, याद करते हैं कितने कड़क मास्टर थे। और जो मोहन था वो पूरे स्कूल का जो है मॉनिटर था और वही जो है सबको मॉर्निंग प्रेयर कराया करता था। तो इस तरीके से सब याद करते हैं। अन्य बच्चों द्वारा मास्टर जी के प्रश्नों के जवाब ना देने पर वह उनके प्रश्नों के जवाब देता था। यानी कि बाकी बच्चे जब उनके प्रश्नों जवाब नहीं, तो मोहन बहुत इंटेलिजेंट था, वो सभी प्रश्नों के जवाब दे दिया करता था। इसलिए मास्टर साहब ने उसे कमजोर बच्चों को दंड देने का भी अधिकार दिया था। धनराम ने भी मोहन से मास्टर के आदेश पर डंडे खाए थे। धनराम इसके बावजूद मोहन के प्रति स्नेह व आदर भाव रखता था, क्योंकि जातिगत आधार की हीनता उनके मन में बचपन से ही बैठा दी गई थी। उसने मोहन को कभी अपना प्रतिद्वंदी नहीं समझा। मास्टर त्रिलोक सिंह सदैव ये कहा करते थे कि मोहन एक दिन बहुत बड़ा आदमी बनकर स्कूल का नाम रोशन करेगा। तो अब क्या था, जब बच्चे सब जवाब नहीं दे पाते थे, मोहन दे देता था, तो मास्टर जी ने जो है दंड देने का अधिकार उसको दे दिया था। अर्थात जो बच्चे जवाब नहीं दे पाते थे उसको मोहन दंड दिया करता था। धनराम भी ऐसे था भाई, धनराम भी जब नहीं दे पाता था तो मोहन से भी उसने बहुत ज़्यादा मार खाई थी। तो लेकिन कभी भी ये नहीं हुआ कि उन दोनों के बीच बैर भाव आए। इसका कारण था उनकी जाति। भाई मोहन ब्राह्मण जाति का था और ये शूद्र जाति यानी कि लोहार था, तो ये जातिगत जो भिन्नता थी ये धनराम के मन में बचपन से बैठी थी, इसलिए प्रतिद्वंदी की भावना नहीं थी कि भाई मैं इससे आगे निकल के अच्छे से बताऊं या समथिंग, ऐसा कुछ उनके बीच नहीं था।
तो ये प्रतिद्वंदी की भावना नहीं थी, इसीलिए दोनों सदैव अच्छे से साथ में रहे कि वो मारता रहा, ये शांति से अपना उस चीज को बर्दाश्त करता रहा। और ये बहुत अच्छा था, मोहन बहुत मेधावी था, तो त्रिलोक सिंह हमेशा ये कहते थे कि तुम बड़े होकर बहुत ही बड़े आदमी बनोगे। धनराम की पढ़ाई में अरुचि। धनराम का जो था, धनराम एक लोहार का बेटा था, तो वो इतना इंटेलिजेंट नहीं था। मोहन बहुत इंटेलिजेंट था, मगर धनराम ज़्यादा इंटेलिजेंट नहीं था। धनराम गांव के खेतिहर व मजदूर परिवारों के लड़कों की तरह तीसरे दर्जे तक कक्षा में पढ़ा था, ही पढ़ पाया था। मास्टर जी कभी-कभी ही उस पर विशेष ध्यान रखते थे। एक दिन मास्टर जी ने उसे तेरह का पहाड़ा सुनाने के लिए कहा, लेकिन पहाड़ा याद ना होने के कारण मास्टर जी ने उसको पीटना शुरू कर दिया। इसी दौरान डंडी टूट गई। मास्टर जी का नियम था कि सजा पाने वाले को अपने लिए हथियार भी जुटाना होगा। धनराम डर या मंदबुद्धि होने के कारण तेरह का पहाड़ा कभी नहीं सुना पाया, जिस कारण मास्टर जी ने उस पर व्यंग करते हुए कहा था कि तेरे दिमाग में तो लोहा भरा है रे, विद्या का ताप कहाँ से लगेगा इसमें। अब क्या हुआ, धनराम पढ़ने में इतना अच्छा नहीं था, तो एक बार जो है उन्होंने बोला कि भाई तेरा का पहाड़ा सुनाओ, तेरा का पहाड़ा धनराम को याद नहीं, तो मास्टर जी ने मारना शुरू किया। मारने तो, तो डंडी टूट गई। अब मास्टर जी का नियम था कि जो करेगा हथियार वही लाएगा। अब डंडी टूट गई तो वो जाके बेचारा जो है मारे डर के दूसरी डंडी लाता है मार खाने के लिए, लेकिन तेरा का भी पहाड़ा कभी नहीं सुना पाया। तो मास्टर जी भी भाई जातिगत तो जाति थी, इतनी भिन्नताएं थी, तो वो भी इस पे व्यंग्य कर देते हैं कि तुम तुम तो लो, वो लोहार का बेटा था, तो यही बोलते हैं कि भाई तुम्हारे दिमाग में तो लोहा भरा हुआ है, विद्या का ताप नहीं लगेगा, अर्थात तुम कभी विद्या प्राप्त कर ही नहीं पाओगे। इतना कहकर उन्होंने थैले से पांच छह दरातियां निकालकर धनराम को धार लगा लाने के लिए पकड़ा दी। हालांकि धनराम के पिता ने उसे हथौड़े से लेकर घन चलाने तक की विद्या सिखा दी थी। विद्या सिखाने के दौरान मास्टर त्रिलोक सिंह उसे अपनी पसंद की बेत चुनने की छूट देते थे, परंतु गंगाराम इसका चुनाव स्वयं करते थे। एक दिन गंगाराम अचानक चल बसे, जिसके पश्चात धनराम को सहज भाव से उसकी विरासत संभाल ली और पास पड़ोस के गांव वालों को याद नहीं रहा कि कब गंगाराम का आफर को धनराम का आफर कहने लगे। अब क्या हुआ, जब उन्होंने व्यंग्य किया, चार पांच दरातियां दी कि जाओ भैया इसमें तुम धार करके लेके आना। अब इधर जो है इनके धनराम के पिताजी थे गंगाराम, उन्होंने भी धीरे धीरे अपने बेटे को सारी चीज़ें सिखानी शुरू कर दी थी, सारा चीज़ें उसको आनी थी। एक दिन अचानक जो उनके पिताजी गुजर गए और धीरे उसने तुरंत ही सहज भाव से ही धनराम ने उनकी गद्दी संभाल ली, अर्थात वो लोहार की पद्धति पर आकर बैठ गया और काम करने लगा। आसपास के लोग भी जो अभी तक गंगाराम का आफर गंगाराम का आफर कहकर बुलाते थे, धीरे धीरे अब क्या कहने लगे, धनराम का आफर। लोगों को ही नहीं पता लगा कि इस तरीके से जो है धनराम बहुत ही सहज रूप से लोहार की का कार्य करने लगा।
मोहन के पिता वंशीधर की महत्वाकांक्षा। अब मोहन के जो पिताजी थे ए वंशीधर, उनकी महत्वाकांक्षा क्या थी कि भाई मोहन बहुत बड़ा आदमी बने, तो इसके लिए वो भी बहुत प्रयासरत रहते थे। प्राइमरी स्कूल की सीमा लांघते ही मोहन छात्रवृत्ति प्राप्त कर लेता है, जिससे वंशीधर तिवारी उसे बड़ा आदमी बनाने का स्वप्न देखने लगते हैं। पैतृक पुरोहिताई के धंधे में उन्हें निराश कर दिया था, क्योंकि इस काम में वह अपने परिवार का पेट तक न भर पाते थे। मोहन पढ़ लिख कर वंश का दारिद्र्य यानी गरीबी मिटा दे, यही उनकी मनोकामना थी। यानी कि मोहन ने प्राइमरी स्कूल पास कर लिया, अब आगे की पढ़ाई उसे करनी थी तो उसके लिए उसको क्या छात्रवृत्ति यानी स्कॉलरशिप मिल जाती है। अब वो ये चाहते, जो वंशीधर जी थे मोहन के पिता, वो खुद एक पुरोहित थे, लेकिन अपने बेटे को पुरोहिताई में नहीं लाना चाहते थे, क्योंकि वो जानते थे कि इसमें ज़्यादा कमाई नहीं है, क्योंकि वो खुद ही अपने परिवार का पेट नहीं भर, भर पाते थे। तो वो ये चाहते थे कि ये अच्छे खासे पढ़ जाए और आप पढ़ लिख के अच्छा कार्य करने लगे, ताकि परिवार की जो गरीबी है वो दूर हो सके। ऐसा वंशीधर जी चाहते थे। मोहन द्वारा स्कूल पहुंचने के लिए किया गया संघर्ष। जब तक गांव के स्कूल में थे तब तक ईजिली जा रहे थे, लेकिन आगे की पढ़ाई करने के लिए उसे दूसरे गांव में जाना पड़ा और दूसरे गांव में जाने के लिए उसे बहुत ही ज्यादा संघर्ष करना पड़ता था। मोहन की आगे की पढ़ाई के लिए जो स्कूल था वह गांव से चार मील दूर था, जिसे पार करने में दो मील की चढ़ाई के अतिरिक्त बरसात के मौसम में नदी के जल स्तर की वृद्धि की भी एक बड़ी समस्या थी। यानी कि उसे चार मील चल के जाना था, जिसमें दो मील की तो चढ़ाई थी और बीच में एक नदी पार करनी पड़ती थी जो बरसात में उफना जाती थी, पूरी तरह पानी से भरी रहती थी। वंशीधर रोजाना शाम को थके हुए मोहन को प्रोत्साहित करने के लिए पुराणों में निहित विद्या विद्यावासिनी यानी विद्या प्राप्त करने की ललक रखने वाले बालकों की कथा सुनाते थे। वर्षा ऋतु में नदी पार करने की कठिनाई को देखते हुए वंशीधर अपने एक यजमान यानी उससे कथा कराने वाले के घर में मोहन के रहने का प्रबंध कर देते हैं। अब क्या होता है कि भाई जो है इतना चल के जाना आना, बच्चा थक जाता था मोहन। थके हुए को भाई थोड़ा सा कहते हैं मोटिवेट करने के लिए वो शाम को कथाएं सुनाया करते थे, पूरा पौराणिक कथा, जहाँ पर बच्चों को पढ़ाई पाने की कितनी ललक रहती थी कि उससे बच्चा थोड़ा प्रोत्साहित रहेगा। अब बरसात के समय नदी थोड़ी खतरनाक हो जाती थी, तो इसलिए उन्होंने कहा कि उस जिस गांव में स्कूल था जहां जाते थे वहां एक उनके यजमान थे जहां वो कथावाचक थे, तो उन्होंने बोला कि बरसात के दिनों में तुम वहीं रह के पढ़ाई करो, नदी पार करके मत आना, क्योंकि जान का खतरा रहता था। तो वहां प्रबंध कर दिया कि बरसात के दिनों में तुम वहीं पर रहना। उस घर में अन्य बच्चों की तरह मोहन भी खा पीकर स्कूल जाता और छुट्टियों में नदी का जल स्तर घटने पर गांव लौट आता था। एक दिन नदी में पानी कम था और मोहन कुछ घसियारों के साथ नदी पार कर घर आ रहा था। तभी पहाड़ की दूसरी ओर भारी वर्षा होने के कारण अचानक नदी का पानी बढ़ गया।
किसी तरह वह घर पहुंचा। इस घटना के बाद वंशीधर घबरा गए और मोहन के भविष्य को लेकर चिंतित रहने लगे। अब क्या होता, वो वहीं पर रहता। छुट्टी का दिन, जैसे सैटरडे संडे छुट्टी होती तो उस दिन वो घर यहाँ गांव चला आया करता था। तो जब नदी का स्तर कम होता था तो वो नदी पार कर चला। एक दिन ऐसे ही स्तर कम था तो वो आया, लेकिन एकदम से होता ना बाढ़ आ जाती है नदी में, तो उस दिन एकदम से बाढ़ आ गई और किसी तरह जान बचा के वो पहुंचा। घर में पता चला, पिताजी चिंतित हो गए कि भाई अगर मैं वहाँ पढ़ने जाता हूँ तो लड़का खो देता हूँ, यहाँ रहता है तो मोहन का भविष्य नहीं। तो ये चिंता उनको घेरे हुई थी वंशीधर जी को। मोहन को पढ़ाने के लिए लखनऊ जाना, तो अब पढ़ने के लिए लखनऊ जाना, अब इसका सोल्यूशन उन्होंने किसी और तरीके से निकाला। उनके लखनऊ में जान पहचान थी, वो वहां पर अपने बेटे को भेजने का तरीका सोच लेते हैं। तो क्या होता है, बिरादरी के एक संपन्न परिवार का युवक रमेश उन दिनों लखनऊ से एक छुट्टियों में गांव आया हुआ था। मतलब एक थोड़ा सा अच्छा परिवार था, तो उनका बेटा लखनऊ में काम करता था, तो वो जो है घर आया हुआ था। वंशीधर बातों बातों में रमेश से मोहन की पढ़ाई के संबंध में अपनी चिंता व्यक्त करते हैं। राके रमेश उनसे मोहन को अपने साथ लखनऊ ले जाने के लिए कहता है। वंशीधर को ऐसा लगा कि उन्हें रमेश के रूप में साक्षात भगवान मिल गए। अब वंशीधर जो है जब रमेश से मिलते हैं, वही आदमी लड़का जो है लखनऊ से छुट्टियों में गांव आया था कि ठीक है अच्छा, उससे मिलते हैं, शिक्षा के बारे में बताते हैं चिंतित, तो वो बोलते हैं अच्छा कहते मैं ऐसा करता हूँ, मैं मोहन को लखनऊ ले जाता हूँ, मैं वहां पढ़ा दूंगा। अब जब रमेश ऐसा बोल देता है तो वंशीधर के लिए तो वो भगवान हो गया कि अरे भाई मेरी जो चिंता थी वो हल हो गई, बच्चे को पढ़ाई अच्छी मिल रही है, उसको जीवन का खतरा भी नहीं है, तो उन्हें बहुत ही अच्छा लगता है वंशीधर को। मोहन जब लखनऊ पहुंचा तो वहां उसकी जिंदगी का नया अध्याय शुरू हुआ। घर की महिलाओं के अतिरिक्त वह आस पड़ोस की महिलाओं के लिए काम काज में हाथ बटाने का साधन बन गया। रमेश बड़ा बाबू था, वो मोहन को घरेलू नौकर से अधिक कुछ हैसियत नहीं देता था। मोहन रमेश की मानसिकता को भली भांति समझता है। अंततः वह काफी टाल मटोल के बाद उसका एक साधारण स्कूल में दाखिला करवा देता है। अब रमेश मोहन को यहाँ पर पढ़ाने के इंटेंशन से लेकर नहीं आया था, वो यहाँ पर लेकर आया था एक जो है घरेलू नौकर के उससे कि घर के काम काज में हेल्प कर, तो सिर्फ घर के ही नहीं आस पड़ोस की महिलाओं के भी घर के काम करता था। जब वो यहाँ पर आया तो वो समझ गया कि भाई ये जो है इसी इंटेंशन से यहाँ मुझे लेकर आया कि काम कराएगा, तो ये चीज समझ, लेकिन बहुत ज्यादा प्रेशर मोहन डालता है तो उसे स्कूल में एडमिशन, एक जो बहुत ही नॉर्मल से स्कूल में उसका एडमिशन रमेश करवा देता है। मोहन द्वारा जीवनगत परिस्थितियों से समझौता करना, अब उसका जीवन जैसा चल रहा था उन परिस्थितियों से उसने विद्रोह करने की बनिस्बत उसने समझौता कर लिया था, यानी कि वो पढ़ाई के बनस्बत घर के कामों में जो कब उलझा रहता था उन सभी चीजों से वो समझौता कर चुका था।
शहर में काम के बोझ व नए वातावरण से सामंजस्य स्थापित ना करने के कारण मोहन स्कूल में अपनी ही कोई पहचान नहीं बना पाता। गर्मियों की छुट्टियों में भी वह तभी घर जा पाता था जब रमेश या उसके घर का कोई आदमी गांव जा रहा होता था, अन्यथा उसे अगली कक्षा की तैयारी के नाम पर शहर में ही रोक लिया जाता। मोहन की परिस्थितियों से समझौता कर लिया था। वह घर वालों को असलियत बताकर दुखी नहीं करना चाहता था। आठवीं कक्षा पास करने के बाद उसे आगे पढ़ने के लिए रमेश का परिवार उत्सुक नहीं था। वह उसे बेरोजगारी का तर्क देकर तकनीकी स्कूल में दाखिला करवा देते हैं। अब क्या होता है, शहर में उसका एडमिशन तो हो जाता है, लेकिन जो इन काम काज के जरिए में वो पढ़ाई कर ही नहीं पा रहा था। जो एक उसकी पोजीशन स्कूल में थी, गांव के स्कूल में थी, वो पोजीशन वो यहाँ कायम नहीं कर पा रहा था। कारण ये था कि उसका ध्यान, उसको ज़्यादातर समय घर के कामों में बिताना पड़ रहा था और पढ़ाई के लिए वो समय नहीं निकाल पा रहा था। गर्मियों की भी छुट्टियां पड़ती तो उसे गांव नहीं जा, जा पाता था। अगर उसके कहते हैं रमेश के घर से कोई गांव जा रहा होता तो, तो ही वो जाता था, नहीं तो उसे नहीं जाने दिया जाता था। ये बोला जाता था भाई अगली कक्षा की तैयारी करो। अब उसे जैसे तैसे आठवीं तक की कक्षाएं तो पास कर ली। अब ये बोला गया आगे की पढ़ाई के लिए, तो उन्होंने बड़ा आगे बहुत बेरोजगारी है, पढ़ लिख कर क्या करोगे, ऐसा करो कोई जो है टेक्निकल नॉलेज लो। तो उस टेक्निकल नॉलेज के लिए जो है उसे एक टेक्निकल स्कूल में दाखिला दिला दिया जाता है, जहां पर ये जैसे लोहारगिरी का काम जो था इस तरीके से वो सीखने लगता है। वह पहले की तरह घर व स्कूल के काम में व्यस्त रहता। डेढ़ दो वर्ष के बाद वह अपने पैरों पर खड़े होने के लिए कारखाने के चक्कर काटने लगता है। इधर वंशीधर को अपने बेटे के बड़े अफसर बनने की उम्मीद थी, परंतु वास्तविकता का पता चलने पर उन्हें अत्यंत दुख होता है। वह धनराम मोहन के बारे में उनसे पूछता है तो वह उनसे झूठ बोलता है कि मोहन सेक्रेटरीट में नियुक्त हो गया है। यह सुनकर धनराम उनसे यही कहता है, मोहन लला बचपन से ही बड़े बुद्धिमान थे। अब इधर क्या है, उसने टेक्निकल स्कूल में दाखिला लिया, दो, दो साल बाद जो है वो अच्छी टेक्निकल नॉलेज लेने के बाद बड़ा हो गया। तो वो अब क्या करना है, उसने कारखानों के चक्कर काटना शुरू कर दिया कि कहीं पे उसको जॉब मिल जाए। अब ये सारी परिस्थितियां उसने अपने घर में नहीं बताई थी कि घर वाले दुखित होंगे, लेकिन वंशीधर को यहाँ पर उम्मीद थी कि वो बड़ा अफसर बनेगा। लेकिन जब वंशीधर को ये सारी चीजें पता चलती हैं तो वो बहुत दुखित होते हैं। फिर एक दिन ऐसे इनसे धनराम टकरा जाता है वंशीधर से गांव में, तो पूछता है कि भाई मोहन लला कैसे हैं, तो वो बताते मोहन वंशीधर झूठ बोल देते हैं कि मोहन लला सेक्रेटरीट में जो है पोस्ट हो गए हैं। तो वही कहते हैं कि हाँ भाई वो तो बहुत मेधावी थे, उनको तो अच्छा पद मिलना ही था। गांव वालों की जाति संबंधी मान्यताएं। अब ये तो मोहन और धनराम के जीवन की जो परिस्थितियां थी वो सारी बताई।
अब धनराम एक लोहार था, मोहन एक ब्राह्मण था। इस ये दोनों जो गांव में जो जातिगत भिन्नताएं फैली थी ये भी बहुत बड़ी चीज थी। तो इसको लेखक ने भी हमें बताया है क्या, धनराम व मोहन बचपन से विभिन्न प्रसंगों पर बातें करते हैं। यानी कि जो वो दोनों वहां कहानी कहाँ से शुरू होती है, धनराम के आफर पे मोहन आके बैठता है, दोनों लोग पुरानी बातें कर रहे होते हैं, तो ये सारी बातें वो लोग बड़े आसानी से कर लेते हैं। धनराम हंसुए पर धार लगाने के पश्चात कहता है कि यदि पंडित जी किसी के हाथों हंसुआ भिजवा देते तो वह भी ठीक कर देता। मोहन बिना कुछ कहे वहीं बैठा रहता है। गांव में सामान्य तौर पर ब्राह्मण टोले के लोग शिल्पकार टोले में नहीं बैठते। यदि कोई आवश्यक काम आ भी जाता है तो ब्राह्मण टोले के लोग शिल्पकार टोले आते हैं और खड़े खड़े ही अपना काम पूरा करवा लेते हैं। ब्राह्मण टोले के लोगों को शिल्पकार टोले के लोगों द्वारा बैठने के लिए कहना भी अपराध माना जाता है। धनराम मोहन के इस व्यवहार से आश्चर्यचकित हो तो होता है, किंतु बिना कुछ कहे अपने कार्य में तल्लीन रहता है। अब ये जो जाति की व्यवस्था थी कि भाई धनराम मोहन क्या था, हंसुए में धार लगवाने के लिए आया था, तो उन्होंने बोला कि भाई आप किसी से भिजवा देते तो हम धार लगवा देते, आपके आने की जरूरत नहीं थी। अब इस कहने के पीछे जो बात थी वो ये थी कि जो ब्राह्मण लोग थे वो कभी भी शिल्पकार टोले में नहीं आते थे किसी भी काम के लिए, और अगर मान लो कोई जरूरत पड़ भी जाए तो क्या होता था कि वो वहां पे आते थे, खड़े खड़े काम करवाते थे, चले जाते थे। मगर शिल्पकार लोग कभी ये नहीं कहते थे कि आप बैठ जाइए, क्योंकि अगर बैठ जाने को बोला मतलब शिल्पकार वालों ने बहुत बड़ा गुनाह कर दिया। तो ये जातिगत भिन्नताएं थी तो जो यहाँ पर प्रकट करी जा रही थी। इसीलिए जो है धनराम ने बोला कि आप हंसुआ भिजवा देते तो हम धार लगवा देते, आपको यहाँ आने की जरूरत नहीं थी। लेकिन मोहन चुपचाप सुनता रहता है, कुछ कहता नहीं है। मोहन की सृजनात्मकता। अब मोहन चूंकि सबको तो यहाँ पता था कि भाई वो बड़ा आदमी बन गया है, लेकिन एक्चुअल मोहन ने क्या किया था, वहां टेक्निकल नॉलेज ली थी। अब ये टेक्निकल नॉलेज किस तरीके से धनराम के ऑफर पे वो दिखाता है, ये देखिए। धनराम अपनी दुकान पर लोहे की मोटी छड़ को भट्टी में गलाकर गोल बना रहा था, किंतु छड़ निहाई पर ठीक प्रकार से ना फंसने के कारण ढंग से मुड़ नहीं पा रही थी। मोहन कुछ देर तक तो उसे देखता रहा, फिर वह स्वयं दूसरी पकड़ से लोहे को वो स्थिर करके धनराम के हाथों से हथौड़ा लेता है और नपी तुली चोट से छड़ को पीटते पीटते गोले के रूप दे डालता है। मोहन के काम व स्फूर्ति को देखकर धनराम अवाक रह जाता है। वह पुरोहित खानदान के युवक द्वारा लोहार का काम करने पर आश्चर्यचकित था। धनराम के संकोच व धर्म संकट से उदासीन मोहन लोहे के छल्ले एक की त्रुटिहीन गोलाई की जांच करता है। उसकी आंखों में एक सृजक की चमक थी, जिसमें ना स्पर्धा थी और ना ही किसी प्रकार की हार जीत का भाव।
तो अब क्या होता है, धनराम की दुकान पर मोहन बैठा हुआ था और धनराम अपना काम कर रहा था। ये लोग पुरानी बातें भी याद कर रहे थे और धनराम काम भी कर रहा था। तो धनराम को एक छड़ को गोल बनाना था, धनराम बहुत देर से उसमें उलझा था, नहीं कर पा रहा था। तो फिर मोहन वहां से उठता है और उसको ठीक तरीके से गोल बैठाता है। तो जो है धनराम बिल्कुल देख के आश्चर्यचकित रह जाता है कि भाई एक ब्राह्मण का बेटा लोहार का काम इतने सटीक तौर पर कैसे कर रहा है। इन सारी उलझनों में धनराम उलझा है और उधर मोहन जो है वो उस गोले की गोलाई देने में ठीक तरीके से जांचने और उसको परखने में लगा हुआ है। तो इस तरीके से ये कहानी का अंत यहाँ पर हो जाता है। मोहन और धनराम की कहानी यहाँ पर समाप्त हो जाती है। हमने कहानी में जो जो मेन चीजें थी हमने सभी आपको समझाई। अब इसी पे आधारित कुछ प्रश्न हैं। प्रश्न संख्या एक है, त्रिलोक सिंह मास्टर पर प्रसन्न क्यों रहते हैं? त्रिलोक सिंह मास्टर जो है वो मोहन पर क्यों प्रसन्न रहते हैं? मोहन क्या कारण था कि वो बहुत, तो मोहन भाई पढ़ने में बहुत अच्छा था इसलिए मास्टर प्रसन्न रहते थे। त्रिलोक सिंह मास्टर मोहन की प्रतिभा एवं उसकी उच्च जातिगत पृष्ठभूमि के कारण उस पर प्रसन्न रहते थे। उन्हें मोहन की निम्न विशेषताएं, एक तो वो मोहन जो है जाति में ब्राह्मण था और पढ़ने में भी बहुत अच्छा था। मोहन एक मेधावी छात्र था तथा उसकी बुद्धि प्रखर थी। वह एक अच्छा गायक भी था, मतलब गाता भी अच्छा, तो मॉर्निंग प्रेयर वो कराता था। वह पुरोहित खानदान का ब्राह्मण था। तो ये सारी चीजें थी जिसके कारण त्रिलोक सिंह मास्टर मोहन पे बहुत प्रसन्न रहते थे। क्वेश्चन नंबर टू है, वंशीधर को धनराम के कौन कौन से शब्द कचोटते रहे और क्यों? तो कौन से ऐसे शब्द थे जो है धनराम के वंशीधर को बहुत परेशान कर रहे थे? वंशीधर का पुत्र मोहन बचपन से ही मेधावी था, लेकिन वंशीधर के पास इतने संसाधन नहीं थे कि वे उसे आगे ठीक से पढ़ा सकें। अतः उन्होंने उसे अपनी बिरादरी के एक व्यक्ति रमेश के यहाँ लखनऊ भेज दिया था। यहाँ पढ़ने के नाम पर उसे घरेलू नौकर बना दिया गया। इस तरह एक मेधावी छात्र साधनहीनता का शिकार होकर एक सामान्य विद्यार्थी बन गया। वंशीधर को अपने पुत्र से बड़ी आशाएं थी, वे उसे अधिकारी बनाने के सपने देख रहे थे। तो वंशीधर क्या था, उतने कैपेबल नहीं थे कि अपने बेटे को पढ़ा पाते, इसलिए उन्होंने क्या किया, अपने बेटे को रमेश के यहाँ लखनऊ पढ़ाने, लेकिन वहां पढ़ने की बजाय वो क्या हो गया, एक घरेलू नौकर बन के रह गया। तो वो सोच रहे थे भाई अफसर बनेगा, लेकिन वो वहां पे क्या, वो ज्यादा कुछ नहीं कर पाया। एक दिन धनराम द्वारा, अब क्या वंशीधर से धनराम गांव में टकरा जाता है। धनराम द्वारा उनसे मोहन के बारे पूछने पर उसने बताया कि उसकी सचिवालय में नियुक्ति हो गई है और शीघ्र ही वह बड़े पद पर पहुंच जाएगा।
मोहन की प्रशंसा करते हुए धनराम ने उनसे कहा कि मोहन बचपन से ही बहुत बुद्धिमान था। धनराम के यही शब्द वंशीधर को कचोटते रहे क्योंकि उन्हें मोहन की वास्तविकता का पता चल गया था। लोगों ने उसकी प्रशंसा सुनकर उन्हें और दुख होता था। अच्छा, अब क्या वो जब धनराम उनसे टकराता है तो धनराम पूछता है कि भैया मोहन लल्ला कहाँ है, तो वंशीधर बताते हैं कि वो सचिवालय में पद पे नियुक्त हो गया और कुछ दिनों में उसकी पद, भाई वो झूठ बोल देते हैं। तो वो प्रशंसा करता है धनराम मोहन की कि भाई वो शुरू से बहुत मेधावी रहे तो उनको तो वो मिलना ही मिलना था। अब लेकिन वंशीधर तो भाई वो असलियत जानते थे। अब इस तरीके से अपने बेटे के बारे में झूठ बोलना और दूसरों का इतना प्रशंसा करना, ये सारे शब्द उनको हमेशा कचोटते रहते थे कि मेरा बेटे को सही चीजें मैं नहीं दे पाया, इस कारण से उसका भविष्य ऐसा तबाह हो गया। ये सब चीजें उन्हें बहुत परेशान करती रहती थी। प्रश्न संख्या तीन है, galta loha कहानी के आधार पर रमेश बाबू का चरित्र चित्रण कीजिए। वो व्यक्ति जिसने मोहन का भविष्य तबाह कर दिया, यानी कि रमेश, उसका चरित्र चित्रण आपको करना है। यहाँ पर रमेश बाबू शहरी संस्कृति से प्रभावित दोगले चरित्र के पात्र हैं। उनके मन में कुछ तथा व्यवहार में कुछ होता है। मतलब व्यवहार में उन्होंने बताया कि मैं बहुत अच्छा हूँ, बहुत परोपकारी हूँ, इसीलिए मोहन को पढ़ाने के लिए ले आए, लेकिन उनके मन में क्या था, वो मोहन को एक घरेलू नौकर बनाना चाहते थे। वे गांव जाकर अपनी बाबूगिरी और उदारता का प्रभाव छोड़ना चाहते थे, इसलिए वो मोहन को पढ़ाई लिखाई का दायित्व तो अपने ऊपर ले लेते हैं, किंतु उनके मन में स्वार्थ है। वे मोहन को नौकर बनाकर रखना चाहते हैं। वे उसका परिचय देते हुए अपना भाई बंधु नहीं बताते, बल्कि उसके साथ नौकर जैसा व्यवहार करते हैं। पढ़ाई के नाम पर भी वे समस्या को टालते भर हैं। वे मोहन को सामान्य से एक स्कूल में पढ़ाते हैं ताकि कम से कम पैसा खर्च हो, उनके व्यवहार की प्रशंसा नहीं की जा सकती। तो मतलब ये एक ऐसा व्यक्ति है जिसका हम प्रशंसा नहीं कर सकते, क्योंकि उसने यहाँ पर सिर्फ अपने स्वार्थ पूर्ति के लिए मोहन के भविष्य को तबाह किया है। प्रश्न संख्या चार है, galta loha कहानी में चरित्र सामाजिक परिस्थितियों पर प्रकाश डालिए। यानी पर यहाँ पर जो चित्रित आपकी पारिस्थितिक जो सामाजिक जितनी गति हैं, यानी कि जो जातिगत विशेष भिन्नताएं हैं, आपको वो यहाँ पर सामने रखनी है। तो क्या है, galta loha कहा galta loha कहानी में गांव में परंपरागत समाज का चित्रण किया गया है, मतलब जो बहुत समय से चला आ रहा है ऐसा। ब्राह्मण जाति के लोग स्वयं को अन्य जाति के लोगों से श्रेष्ठ समझते हैं। वे काम के सिलसिले में या आवश्यकता होने पर शिल्पकारों के पास या अन्य जातियों एवं व्यवसाय वाले लोगों के मोहल्ले में जाते अवश्य थे, लेकिन उनके पास बैठते नहीं थे।
उनसे बैठने के लिए कहना भी उनकी मर्यादा के विरुद्ध माना जाता था। मोहन कुछ वर्ष तक शहर में रहा, लेकिन वहां की कृत्रिम जीवन शैली तथा बेरोजगारी की समस्या से परेशान होकर अपने गांव वापस आ गया। अपने गांव में वापस आकर वह जातिवादी व्यवस्था को चुनौती देता है तथा अपने से निम्न जान, मानी जाने वाली जाति के व्यक्ति के साथ मिलकर उसके साथ काम में भागीदारी करता है। तो अब ये जो कहानी है ये ब्राह्मण और शिल्पकार टोले की भिन्नता के बारे में बताया गया कि किस तरीके से जो है ब्राह्मण लोग शिल्पकार टोले में नहीं जाते और जाते भी तो वहां कभी बैठते नहीं, लोगों से बात नहीं, मतलब एक बहुत ही डिफरेंस था इन दोनों ही जातियों के बीच में। लेकिन मोहन जो शहरी संस्कृति में पल, में रहकर आया था, वहां की बेरोजगारी को देख कर आया था, सब कुछ, उसके लिए ये जातिगत भिन्नताएं कोई मायने नहीं रखती थी। तो वो लौट कर आता है, फिर शिल्पकार टोले में जाता है और वहां पर वो सिर्फ बैठकर उन लोगों से बात ही नहीं करता, जबकि उसके काम में हेल्प भी करता है। तो ये एक समाज की जो एक गांव की जो सारी सामाजिक परिस्थिति जो चित्रित की गई है वो इसी तरीके से है इस कहानी में। तो यहाँ पर ये कहानी खत्म हो गई, प्रश्न खत्म हो गए। आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि इस कहानी में क्या-क्या चीजें बताई गई हैं, किन-किन मुद्दों पर मेन जोर दिया गया है। तो उन सारी चीजों को अच्छे से समझिएगा, नाम है, जगहें हैं, उन सभी को अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ध्यान रखिए इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन पहले पढ़िएगा, रिवीजन बाद में करिएगा। तो जब भी टेस्ट एग्जाम हो फटाफट रिवाइज करिए और अच्छे से अपने एग्जाम्स दीजिए। तो अब ये जो हमारा one shot revision है ना, ये हमारे लिए सिर्फ हिंदी में ही नहीं है, आपके सभी सब्जेक्ट्स में आ रहा है। तो इस तक आप पहुंचेंगे कैसे? आपको सबसे पहले गूगल क्रोम के क्रोम के जरिए हमारी वेबसाइट Magnet Brains डॉट कॉम पे पहुंचना होगा। मैग्नेट ब्रेन टाइप करेंगे, आप पहुंच जाएंगे इजीली। वहां पर आप जो पेज ओपन होगा वहां पर सीबीएसई इंग्लिश मीडियम दिया रहेगा इस तरीके से। उसे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर one shot revision आ जाएगा। आप इसको क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपके सामने देखिए सभी क्लासेस आ गई यहाँ पर, जिन क्लासेस में आपके पास one shot revision अवेलेबल है। आप देख रहे हैं seventh, eighth, nine, tenth, eleventh, twelfth. तो अब है क्लास आप इलेवेंथ में, तो यहाँ पर आप इलेवेंथ पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे इलेवेंथ के one shot revision की पूरी प्लेलिस्ट आ जाएगी। आप इस तरीके से आप देखेंगे यहाँ पर आपको सभी सब्जेक्ट्स दिखाए जा रहे हैं, सारे ही सब्जेक्ट्स हैं आपके। तो जो भी सब्जेक्ट आपको पढ़ना है, आपको रिवीजन करना है, आप उसे देख सकते हैं। सपोज आपको हिंदी में करना है तो आप क्या करोगे, हिंदी में यहाँ पर full chapter one shot revision है, इसे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने बुक्स आ जाएंगी। बुक्स आप क्लिक करेंगे, आपके सामने सभी चैप्टर्स आ जाएंगे। तो जो भी चैप्टर आ रहा है क्लिक करेंगे, आपका वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। इस तरीके से वीडियो देखिए, अपने सभी डाउट्स को क्लियर कीजिए। लेकिन ये चीज़ ध्यान रखिएगा, जब भी आप वीडियो देख रहे हैं उसके पहले आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन ज़रूर पढ़ लेना है, नहीं तो आपको रिवीजन ठीक से समझ में नहीं आएगा। हमारा चैनल आपको जो है बहुत ही अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कराता है आपकी स्टडी के लिए, ताकि आप अच्छा मटेरियल पढ़ें तो आप अच्छा समझें भी और अच्छा लिखें भी।
साथ ही ये कंटेंट टोटली हमारे चैनल पे आपको अरेंज मिलेगा, क्लास वाइज, सब्जेक्ट वाइज, आपका chapter wise, book wise, topic wise, हर एक चीज़। मतलब एक वीडियो देखने के बाद आपको दूसरा टॉपिक देखने के लिए, एक टॉपिक आपने देख लिया, दूसरा टॉपिक आपको देखना है तो बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, फटाफट आपको वो मिल जाएगा। तो हमारे चैनल के साथ बने रहिए, इसे लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.